हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sandeep Kumar Gour और हम डिस्कस कर रहे हैं discrete mathematics पर, जिसके अंतर्गत हम देख रहे हैं permutation और आज हम देखने वाले हैं cyclic permutation क्या होता है। तो आइए देखते हैं इसकी definition. A permutation which replaces an object cyclically is called a cyclic permutation of degree n. देखिए इसके Example देखते हैं, उसके बाद आपको समझ में आएगा डेफिनेशन क्या कहना चाहती है। Let us consider let us consider the permutation. Permutation को दिया हुआ है यहाँ पे P, element है वन टू थ्री फोर, इनकी मैपिंग है टू थ्री फोर वन। अब इसको आप ध्यान से देखिए, ये जो हमको permutation दिया हुआ है इसमें अगर आप ध्यान से देखें तो वन की मैपिंग टू पर है, फिर टू से स्टार्ट होता है, टू पी की मैपिंग थ्री पर है, इसी तरह थ्री से फोर है और फोर से वन पर है। मीन्स यहाँ पर एक साइकिल बन रहा है कि यदि हम किसी एक एलिमेंट से स्टार्ट करें तो वापस से उस एलिमेंट पर आ सकते हैं। तो इस तरह का यदि कोई permutation बनता है तो इस permutation को हम कहते हैं cyclic permutation. Is a cycle, it can be it can be represented represented by the cycle by the cycle one two three four. इस तरह से रिप्रेजेंट करने का मीनिंग होता है कि यदि आप मैपिंग देखें तो वन से टू है, that means one से टू है, फिर टू से थ्री, टू से थ्री, फिर थ्री से फोर, थ्री से फोर और फिर फोर से वन। ओके, वन से टू, टू से थ्री, थ्री से फोर एंड फोर से वन। तो ये जो रिप्रेजेंटेशन है, इस तरह से यदि हम साइकिल रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं तो वह permutation cyclic permutation कहलाता है। इसको यदि हम ग्राफिकली रिप्रेजेंट करें तो हम क्या लिख सकते हैं, एलिमेंट क्या क्या है हमारे पास, वन है, टू है, थ्री है और फोर है। वन से कहाँ जा सकते हैं, टू पर, टू से थ्री, थ्री से फोर और अगेन फोर से वन। अब यदि हम यहाँ ध्यान दें, यदि हम वन से स्टार्ट करते हैं तो साइकिल क्या बनेगा, वन टू थ्री फोर। यदि हम टू से स्टार्ट करें तब क्या बनेगा, टू थ्री फोर वन। यदि हम थ्री से स्टार्ट कर दें तब थ्री फोर वन टू, और यदि हम फोर से स्टार्ट करें तब फोर वन टू थ्री। तो एक ही साइकिल का इस तरह से हम रिप्रेजेंटेशन अलग अलग तरीके से कर सकते हैं, तब ये सभी यहाँ पे इक्वल होंगे। Here ये सारे के सारे आपके इक्वल होंगे। Okay, here one two three equal to two three four one equal to three four one two equal to four one two three. अब हमने यहाँ पे देखा कि यदि हमारे पास कोई permutation है तो उसको हम इस तरह साइक्लिकली रिप्रेजेंट कर सकते हैं, लेकिन यह ज़रूरी नहीं है कि एक permutation का एक ही साइकिल बने। तो देखते हैं यहाँ पर अब नया कंसेप्ट क्या है कि यदि एक permutation के लिए अलग अलग साइकिल बन सकते हैं या नहीं। एक और Example देखते हैं। मान लीजिए हमारे पास कोई permutation है टी और उसमें कुछ इस तरह से एलिमेंट हैं one two three four five six, mapping है two one four six five three. अब यहाँ पर देखते हैं क्या क्या साइकिल बनता है। देखिए वन से टू है और टू से वन है, मीन्स यहाँ पे साइकिल सिर्फ क्या है वन टू, तो यहाँ पर हो गया वन टू। इसके बाद थ्री से फोर है, फोर से सिक्स है और सिक्स से थ्री है, मीन्स यहाँ पे तीन एलिमेंट है, थ्री से फोर, फोर से सिक्स और सिक्स से थ्री। तो यहाँ पे तीन एलिमेंट है, थ्री फोर एंड सिक्स। और यहाँ पर अब क्या बचा है फाइव से फाइव, मीन्स यहाँ पे एक सिंगल एलिमेंट है फाइव। ठीक है, यहाँ पर अगर हम देखें तो लेंथ इक्वल टू कितनी है टू। लेंथ का मीनिंग होता है इस साइकिल में कितने एलिमेंट्स आपके आए हैं, तो यहाँ पे दो एलिमेंट आए हैं इसलिए इसकी लेंथ है दो, यहाँ पर लेंथ है थ्री और यहाँ पर लेंथ है वन। ओके, तो यदि एक सिंगल permutation सिंगल साइकिल में कन्वर्ट नहीं हो सकता तो उसको इस तरह से अलग अलग भी आप लिख सकते हैं। ठीक है, जब हम किसी permutation को अलग अलग साइकिल में रिप्रेजेंट करते हैं तो यहाँ पे कई बार ऐसा होता है कि जितने भी हमने साइकिल बनाए हैं उनमें कोई भी एक कॉमन एलिमेंट नहीं होता, सभी अलग अलग होते हैं और कई बार कॉमन हो सकता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हर एक जो साइकिल हमने बनाया है सभी में अलग अलग एलिमेंट है, तभी जो साइकिल होते हैं ये कहलाते हैं Disjoint cycle. तब Disjoint cycle की डेफिनेशन क्या हो जाएगी, two cycles are said to be disjoint if they have no symbols in common. Means यदि एक से ज़्यादा साइकिल हमको दिए हुए हैं और उनमें कोई भी सिंबल कॉमन नहीं है तब वह Disjoint cycle कहलाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जो साइकिल की लेंथ होती है इससे एक और कंसेप्ट निकल कर आता है, उसको बोला जाता है Transposition. यदि किसी साइकिल की लेंथ सिर्फ दो होती है तो उसको हम यहाँ पे Transposition कहते हैं। मीन्स यदि आपको कोई साइकिल दिया हुआ है और उस साइकिल के में सिर्फ दो एलिमेंट है तब उस साइकिल को क्या बोला जाता है, Transposition कहा जाता है। डेफिनेशन क्या हो जाएगी यहाँ पे, any cycle of length two is called a transposition. For example The cycle two three means यहाँ पे सिर्फ दो एलिमेंट है, टू और थ्री, इज अ Transposition. ओके, इस कंसेप्ट का यूज दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में भी होगा, जब हम इवन और ऑड परम्यूटेशन के बारे में पढ़ेंगे, तब इसको हम और डिटेल में देखेंगे। अभी सिर्फ हम यहाँ पे डेफिनेशन देख रहे हैं Transposition क्या होता है। अब देखते हैं Multiplication of cycles. ठीक है, इसके लिए क्या करना है, we multiply cycles by multiplying the permutation represented by them. ठीक है, यदि आप Multiplication करना चाहते हैं साइकिल्स का, तो सबसे पहले आप उन परम्यूटेशंस को निकालिए जिनके द्वारा आप इनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मीन्स डायरेक्ट साइकिल का मल्टीप्लाई नहीं होता है, पहले साइकिल से हमको परम्यूटेशन पे पहुंचना रहेगा। ठीक, for example if the cycles one two three and five six four one represent permutations of degree six on six symbols one two three four five six, then देखिए हमको इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है, तब हमको क्या करना पड़ेगा, साइकिल आपको क्या क्या दिया हुआ है, वन टू थ्री और यहाँ दिया हुआ है फाइव सिक्स फोर वन। अब ये जो परम्यूटेशंस है कितने सिम्बॉल्स पर हैं, सिक्स सिम्बॉल्स पर है, तो पहले इनका परम्यूटेशन लिखिए। ओके, वन टू थ्री का क्या आएगा, वन से टू, टू से थ्री, थ्री से वन, इतना तो हो गया। अब बाकी जितने भी एलिमेंट बचे हैं उनको आपको सेम लिखना पड़ेगा, तो फोर से फोर, फाइव से फाइव, सिक्स से सिक्स, ये हो गया इसका काम। ठीक, अब आगे देखते हैं फाइव सिक्स फोर वन के लिए फाइव से सिक्स, सिक्स से फोर, फोर से वन और वन से फाइव। ठीक है, ये इसके लिए हो गया। अब क्या क्या बचा यहाँ पे, टू से टू एंड थ्री से थ्री। ओके, अब जैसा हमने परम्यूटेशंस का प्रोडक्ट पिछली वीडियोस में देखा है, सेम आपको वैसा ही करना है। वन से टू, टू से टू, दैट मीन्स वन से टू, टू से थ्री, थ्री से थ्री, टू से थ्री, थ्री से वन, वन से फाइव, थ्री फाइव, फोर से फोर, फोर से वन, फोर वन, फाइव से फाइव, फाइव से सिक्स, फाइव सिक्स, सिक्स से सिक्स, सिक्स से फोर, सिक्स फोर। ठीक है, और इसको हम रिप्रेजेंट किस तरह कर सकते हैं, देखिए वन से टू है तो वन के बाद टू, टू से थ्री, थ्री से फाइव, फाइव से सिक्स, सिक्स से फोर और फोर से वापस से वन। ओके फ्रेंड्स, तो ये है Multiplication of cycles. तो आज की वीडियो हमने देखा है cyclic permutations क्या होता है। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.